Hello friends, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का जज्बा स्टडी पॉइंट में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं हमारे धरती की संरचना के बारे में, अर्थात पृथ्वी की संरचना के बारे में, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। सभी क्लास के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है ये, क्योंकि धरती का संरचना जानना सबके लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए आइए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं। इन 8 ग्रहों में पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जहां पर जीवन के लिए यहां पर संभावना बनी है और हम लोग यहां पर रहते हैं। और किसी भी ग्रह पर रहने के लिए हमें कुछ चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि हवा, पानी और उपजाऊ भूमि। जहाँ पर ये चीज़ होती है वहाँ पर जीवन की संभावना ज़्यादा होती है और पृथ्वी पर ऐसा है, इसीलिए यहाँ पर जीवन संभव है। अब हम पृथ्वी के अंदर की जो परत होती है, किससे किससे बना है और कैसे बना है, इन सारे चीज़ों के बारे में मैं आप सभी को बताने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों आप समझ लीजिएगा, इस फिगर यहाँ पर हम एक फिगर बना चुके हैं, ये पूरा पृथ्वी है। तो पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को, जैसे मान के चलिए पृथ्वी है, ये पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को हम लोग सियाल कहते हैं। पृथ्वी के सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? सियाल कहते हैं। और एक और बात सबसे पहले आप सभी लोग जान जाइए, यहाँ पर पृथ्वी के अंदर जानने से पहले सबसे पहले आप ये बात जान लीजिए कि हमारी पृथ्वी के 3 परतें होती हैं। कितनी परतें होती हैं? 3 परतें। पहली परत को सियाल कहा जाता है, दूसरी परत को सीमा और तीसरी परत को नीफे कहा जाता है। देखिए धरती के सबसे ऊपरी जो परत होती है उसको सियाल कहा जाता है। सियाल क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह दो तत्वों, कौन कौन सा, यहाँ पर देखिए हम लिखे हैं सियाल, सिलिका और एल्युमिनियम से मिलकर बना हुआ है। सिलिका और एल्युमिनियम। अब आपके दिमाग में दोस्तों ये प्रश्न चल रहा होगा कि सिलिका क्या होता है। तो सिलिका का मतलब रेत होता है, मतलब बालू होता है, रेत मतलब बालू। तो पृथ्वी का जो पहला परत है वो सिलिका और एल्युमिनियम से मिलकर बना है, मतलब रेत और एल्युमिनियम से मिलकर बना है। और यहाँ पर सिलिका और एल्युमिनियम की मात्रा ज़्यादा होती है, इसीलिए इसे सियाल कहते हैं। इसे क्रस्ट भी कहा जाता है अंग्रेजी में, या इसे भूपटल या भूपर्पटी भी कहा जाता है पृथ्वी की पहली परत को। अब इसका उपयोग क्या? इसका उपयोग यही है कि हम लोग भूपर्पटी यानी क्रस्ट पर ही रहते हैं और यहीं पर पाइप डालकर धरती के अंदर से पानी निकालते हैं। और यहाँ पर इतना ही नहीं, यहाँ पर कोयला, लोहा, सोना, हीरा और खनिज तेल इत्यादि भी निकाले जाते हैं। कहाँ से? क्रस्ट से, यानी पृथ्वी की पहली परत से। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ पृथ्वी की दूसरी परत यानी सीमा की बात कर लेता हूँ। तो देखिए पृथ्वी की दूसरी परत को हम लोग मेंटल भी कहते हैं और इसे सीमा इसलिए कहा जाता है क्योंकि देखिए SI से आपको पहले ही समझा चुके हैं, पृथ्वी की दूसरी परत में सिलिका और मैग्नीशियम की मात्रा सबसे ज़्यादा पाया जाता है। किसका किसका? सिलिका और मैग्नीशियम।
ये धातु सबसे ज़्यादा पाया जाता है, इसीलिए इसको सीमा कहा जाता है। और इसको एक और अन्य नाम किस नाम से जाना जाता है? मेंटल, मतलब धरती के दूसरे परत का नाम है मेंटल। अब इसका क्या काम है? तो धरती के दूसरे परत यानी मेंटल से ही ज्वालामुखी, मेंटल से ही ज्वालामुखी के अलावा धरती के अंदर से निकलकर ऊपर आते हैं। अब आपके दिमाग में सवाल उठ रहा होगा कि ज्वालामुखी क्या होता है। तो ज्वालामुखी धरती के अंदर से निकलने वाला आग जैसा एक पदार्थ होता है, मतलब आग धरती के अंदर ताप और दाब बहुत ज़्यादा है, तो उसी धरती के अंदर से आग जैसे निकलने वाले पदार्थ को ज्वालामुखी कहते हैं। जैसे कि पृथ्वी में कई जगहों पर दूसरे दूसरे देशों में ज्वालामुखी है। तो ये आपको समझ में आ गया कि सीमा क्या होता है। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ क्रोड के बारे में। देखिए क्रोड को नीफे भी कहा जाता है। अब नीफे क्यों कहा जाता है? क्योंकि धरती के इस परत में निकेल और लोहा की मात्रा सबसे ज़्यादा पाया जाता है। किसकी मात्रा सबसे ज़्यादा पाया जाता है? निकेल और लोहा। और दोस्तों यहाँ पर मैं एक और चीज़ आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि धरती का ये सब तीसरका परत है और यहाँ पर इतना ताप और दाब होता है कि यहाँ पर निकेल और लोहा ठोस अवस्था में नहीं पाया जाता, बल्कि पिघली हुई अवस्था में पाया जाता है, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर और प्रेशर दोनों बहुत ज़्यादा होता है। मतलब ताप और दाब अधिक होने के वजह से इसके अंदर जो पदार्थ पाए जाते हैं पिघली हुई अवस्था में पाए जाते हैं। तो आइए एक बार फिर से मैं आप सभी को एक बार फिर से रिकॉल करा देना चाहता हूं जो जो भी अभी आप सभी को जानकारी मैं दिया हूं। देखिए पृथ्वी के, हमारे पृथ्वी की कितनी परत? तो पृथ्वी की तीन परत, कौन कौन सा? सियाल, सीमा और नीफे। सियाल को क्रस्ट या भूपटल या भूपर्पटी कहते हैं, दूसरी परत को हम लोग मेंटल कहते हैं या सीमा कहते हैं, और तीसरा परत को नीफे यानी क्रोड कहते हैं। और कौन कैसे बना है, जैसे कि आप सभी जानते ही हैं, SIAL का मतलब होता है सिलिका और एल्यूमिनियम, S सीमा का मतलब होता है सिलिका और मैग्नीशियम। हालांकि मैग्नीशियम का संकेत Mg होता है, लेकिन यहाँ पर Mg नहीं Ma दिया है, आप वही समझिएगा, सिलिका और मैग्नीशियम। और तीसरा जो परत है यहाँ पर नीफे यानी निकेल और लोहा, Fe से आयरन होता है, ये पाया जाता है। एक और जानकारी दोस्तों मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि पृथ्वी के अंदर 32 मीटर की गहराई पर जाने पर 1 डिग्री सेल्सियस का तापमान बढ़ता है। मतलब ऊपर से भूपर्पटी से धरती के अंदर जैसे जैसे जाइएगा वैसे वैसे क्या होता है कि 1 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर जो है बढ़ता है। तो दोस्तों देख सकते हैं इस वीडियो में मैंने धरती के जितने भी परत होते हैं सभी परतों को काफ़ी अच्छे ढंग से समझा समझा कर बता दिया हूं और आशा करता हूं कि आप सभी लोगों को पसंद जरूर आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर पसंद नहीं आया होगा तब भी डिसलाइक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर रियल फैक्ट मिलते रहते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।